हलो बच्चो मैं हूं प्रेम रंद्ध गुमार और आप देख रहे हमारा यूटूब चैनल टीके दीपक प्लासिस इस चैनल पर आपका बहुत-बहुत स्वागत है अगर हमारी वीडियो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो आप मेरे चैनल को पहले सब्सक् चैनल रहा है यूइंट अद्ध मेजरमेंट इन प्लास लेम फिशिस अप्लिगेशन आलाइसे तो रहे हिती तो हम नहीं क्या किया यूजरू करके हम बताये खिए कि का इक्वेशन राइट है कि रांग है है धित्यु नहीं नहीं तो कोई भी पीचिका एक्वेशन है अगर वो दिमेंशनी करेक्ट है कि नहीं करेक्ट है या नहीं है हम दिमेंशन के बिसे स्टेश को हम चेक कर सकते हैं दुसरा कि एक यूनिट के सिस्टम को हम दुसरे यूनिट के सिस्टम में कर सकते हैं तो convert the unit one system to another system लेकिन physical quantity क्या माना चाहिए? तीसरा तीसरा जो हमारा topic है वो है to write a formula just by knowing the factor on which a given quantity depends थर्ड जो है डिमेंशन अलाइस का यूज हो रहा है थर्ड क्वाइंशन को यह है कि हम physics का किसी भी equation को नहीं है हम कुछ physics के equation है जिसको हम derive कर सकते हैं यूज हो डिमेंशन अलाइस है उसके लिए हमको दिया हुआ किया रहा है जिस quantity का हमको formula निकालना है वो quantity किस पर depend है वो हमको मालब होना चाहिए समझ में है तो वो quantity किस पर depend है अगर हमको पता है तो हम उस quantity का formula निकाल सकते हैं किसके मदद से due to help of dimension analysis है वो dimension की मदद से हम physics के equation को क्या कर सकते हैं सारा physics का equation है कुछ physics का equation राइट है लेकिर जिस quantity का हमको formula निकालना है वो quantity किस पर depend है वो हमको मालूम बना चाहिए के लिए समझे मैंने बाद तो आईए एक जापर समझते हैं है थर्ड पॉइट है दिया हुआ है कि फोर्स एप फोर्स दिया हुआ है एप उन पार्टकल डिपेंड होगा है किसी अब्जेक्ट पर किसी पार्टकल पर फोर्स लग रहा है देखें हमों फोर्स डिपेंड किस पर करना है डिपेंड करना है मास एन और पार्टकल जो पार्टकल का मास है उस पर डिपेंड करना है हम क्लास नाइन्थ में स्टेडिक किये पोस्ट इवर्ट तो मास इंटो इंटो इसलेशन नहीं ला सकते हैं लेकिन हम उसके फॉर्म में लाएं कैसे तो जब भी इस प्रकास कोश्चन आए तो जिस फॉर्मुला को डेराइट करने आए और डिपेंडेंट तर्म दिया हो तो कै सुछ पॉर्म्ला कुशिं यस कर नगे है वह जिस पर डिपेंड कर रहा है वी अ मुर्ऻ डिपेंड इस पर कुछ पावर कुछ रखनें वहित रहा है अ मुज एक पॉस्स पर कुछ पावर सब्सक्राइब यहां तक समय प्रिया चलते हैं तो बच्छो हमनी खको जिसका और रूग्छ थे को डिया थे वो किसपे दिपेंड करेंगा शुक्रेंग पावर करेंगी उसल्मा पे डिमाज पर रहता था फॉर्स थे फिरते है थे पर दीपिए हिसन पर रिलेहmpfen पर सा था फॉर्स और गैंड दिए को सिखेंगें पॉर्ट पे पावर एंड य पर कॉर्टर्टल शाइन पर पावर य तो क्या लिए पे पॉर्ट्टल रिखनें और यह फोर्ट्टल प्लेश्ट अब यूरी लेस होता चाहिए यह constant क्या होना ची दैमेंशन रेस होना ची तभी आप formula डेराइट कर सकते हैं तो कुछ limitation है dimensional राइट तो last point रिखा दें ऐसे इस क्या क्या limitation है है लोगी तो के यह उनमारा प्रकॉस्टल सेट आए उसके बन्ले में जो constant रखे वो constant हमेशा क्या होना ची dimensi constant dimensi is constant होना ची कोई constant का क्या dimension नहीं होना ची रहे चारी अब क्या का हमें लेफ-h day side और राफ-h day side दो का dimension को equate करें Dimension of left hand side equal to dimension of right hand side, clear? Dimension of left hand side, dimension of right hand side, dimension of right hand side, equal to dimension of right hand side, equal to dimension of right hand side, equal to dimension of right hand side. mель t Bpower minus 2 one two two three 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 four three three two three three यह क्या है मास का डाइशन क्या होता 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 है मास का डाइशन का डाइशन क्या होत L पे पावर 1 and T पे पावर minus 2 एक्कोई तो क्या करेंगे इधर भी सेपरेट करेंगे L पे पावर X L पे पावर Y and T पे पावर minus 2Y clear यह तक क्लिए ठील एकिवयंट दो आज पावर पया करेंगे तो तो फिर पावर तो लो इसके power court क्या और किक्वेट करते हैं, xएक्वेट क्या है? ये लेंड है ना M को M के साथ equate करो तो X इक्वल डू क्या है कि एका एक वाज एक वाज वो L K के साथ equate करो L का क्या है किदा L P पावर 1 किदा L P पावर Y तो L L common तो y को जाएगा 1, t को t के साथ इक्वेट करूँ, यहाँ माइनस 2y, क्या लिखेंगे, माइनस 2, यहने के माइनस 2y इक्वाल 2, माइनस 2, राइट, को दिकर, तो माइनस माइनस केंसी, 2, 2 केंसी, फिर से y का वैल इतना है आपा, कोई भी टम लेट, राइट, तो m को m के साथ, l को l के साथ, और t को t के साथ, राइट, इक्वेट कर की, तो मामारा क्या है, x उक्वाल 2, y एक्वाल 2, 1, तो इस तरह से हम लगा सकते हैं, कि यहाँ जिद ल्ग वह श्काशर लू आई, वो क्या है, यह x pa यह poi यह power y हें, x का value इतना है 1, तो इसका फॉर्मुला हो गया KMA, हैने लिए, अब ये K का कितना value होगा, K ता constant value होगा, ये dimension realizing से हम नहीं विकाँ से होते हैं, हैना, राइट, ऐसे post का formula क्या होता है, mass into acceleration, मतलब K का value क्या होता है, 1, तो K का value 1 experimentally proved किया रही है, ये dimension से हम K का value 1 नहीं विकाँ सकते हैं, किसी भी constant का value, dimension को use करके नहीं विकाँ सकते हैं, तो experimentally देखा गया, जब experimentally किया गया, तो K का value क्या रही है, value, right, और force equal to क्या है, mass into acceleration, खिलिए, तो देखो, कैसे सब्यों, जो time दिया होता, जिस पे depend कर रहा था, जो इसका formula निकाल रहा था, वो depend कर रहा, mass पी, उसके power x रख दिए, और यह एको डिपेंट कर रहा था, जिस पे depend कर रहा था, जिस पे पर रहा था, state number first, state number second, दोनों को combine करने के बाद यह है, और फुस्ना हम घटाओ, उसके बगले में क्या होना चाहिए, dimensionless constant होना चाहिए, अगर dimensionless constant नहीं होगा, तो हम उसका formula derived नहीं कर सकते हैं, तो K हमारा जिस पे इसा होना ची, dimensionless constant होना ची, कोई constant वेह होना की, one, two, three, four, right, clear, फिर जाके रहें, left inside का dimension, right inside का dimension को equate कर देगी, left inside का, force, right inside क्या होगा, k, m, a, k, d, k, dimensionless constant, इसका कोई dimension नहीं होगा, m और a का dimension होगा, m और a का dimension, पिर क्या की है, m, l, t को अलग कर लिए, इदर भी m, l, t को अलग कर लिए, फिर उसके बाद, m to m के साथ equate, l to m के साथ, t to t के साथ equate, k, x equal to one, y equal to one, आया, last में, force equal to का है, k, m, a, और यहाँ पे k का value, dimension को यूज़ करके नहीं निकाल सकते, इसलिए extremely value निकाला गया, k equal to one, इसलिए force equal to क्या होता है, master to acceleration, clear, चलिए, चलिए.